ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के अंतर्गत आज हम समांतर माध्य, मध्यका और बहुलक, जिसको अंग्रेजी में MEAN MODE MEDIAN कहा जाता है, की सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके साथ-साथ उसकी गणना की प्रक्रिया, सूत्र आदि का भी अध्ययन करेंगे। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से विद्यार्थियों को, अ, समांतर माध्य, मध्यका और बहुलक के कठिन गणितीय संकल्पनाओं को समझने में आसानी होगी।
केंद्रीय प्रवृत्ति की माप के अंतर्गत हम समांतर माध्य, मध्यका और बहुलक की परिभाषा तथा उसका अर्थ, गुण और दोष, उपयोग तथा गणना की प्रक्रिया आदि का अध्ययन करेंगे।
समांतर माध्य किसे कहते हैं? इसको हम अंग्रेजी में अर्थमेटिक Mean भी कहते हैं। तो हम सबसे पहले इसकी परिभाषा देखते हैं कि आखिर समांतर माध्य है क्या। तो समांतर माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति का सबसे एवं लोकप्रिय माप है। साधारण शब्दों में समंक माला के पदों के जोड़ में उनकी संख्या से भाग देने से जो मूल्य प्राप्त होता है उसे हम समांतर माध्य कहते हैं। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। यहाँ पे एक उदाहरण दिया हुआ है कि निम्न संख्याओं से समांतर माध्य की गणना करें। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक सूत्र का उपयोग करेंगे। तो x बराबर सिग्मा x बटे n। अब हम इसकी टर्म्स को देख लेते हैं कि सिग्मा x किसे बोला जाता है। समंक माला के पदों के जोड़ को सिग्मा x बोला जाता है। n पदों की कुल संख्या और x को समांतर माध्य कहते हैं। अब हम इसकी गणना करते हैं। तो हमने x बराबर जितने भी यहाँ पे पद थे इन सबको हमने यहाँ पे जोड़ा और कुल जो पदों की संख्या है वो यहाँ से लेके यहाँ तक कुल पदों की संख्या 9 है, तो यहाँ पे 9 आ गया। जोड़ने के बाद ऊपर 135 बटे 9 आ गया। अब 9 से हम 135 को भाग करेंगे तो हमारा जो समांतर माध्य है वो 15 निकलेगा, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। समांतर माध्य के कुछ गुण और कुछ दोष भी होते हैं। तो सबसे पहले हम गुण के बारे में देख लेते हैं। इसका अर्थ एक सामान्य व्यक्ति के लिए समझना बहुत आसान होता है। सामान्य मतलब एक सिंपल व्यक्ति के लिए। इससे प्राप्त आंकड़ों की सहायता से इसकी गणना करना बहुत आसान है। इसे निकालते समय समूह के सभी पदों का प्रयोग होता है। इसके कुछ दोष भी हैं।
जैसे समंक माला में समांतर माध्य हो, यह आवश्यक नहीं है। समंक माला की आकृति देखकर इसका अनुमान नहीं लगाया जा सकता। समंक माला का कोई भी मूल्य ज्ञात ना होने पर इसकी गणना नहीं की जा सकती है। अब समांतर माध्य की गणना की जो प्रक्रिया उसे हम यहाँ पे देखेंगे। तो समांतर माध्य की गणना तीन प्रकार से की जा सकती है। पहला आता है तुम्हारा व्यक्तिगत श्रेणी, दूसरा खंडित श्रेणी और तीसरा अवंचित श्रेणी। इन तीन श्रेणी के माध्यम से हम समांतर माध्य की गणना कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम पद विचलन रीति का भी उपयोग करके समांतर माध्य निकाल सकते हैं। इसके बाद आता है कि व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित, अवंचित और पद विचलन रीति में कौन कौन से समांतर माध्य के सूत्र को प्रयोग होगा। तो इसमें हम जैसे व्यक्तिगत श्रेणी है तो दो रीति का प्रयोग करते हैं, प्रत्यक्ष रीति और लघु रीति। इसी प्रकार खंडित श्रेणी में भी और अवंचित श्रेणी में भी हम इस प्रकार दो रीति का प्रयोग करते हैं। तो इन रीतियों का प्रयोग करने से हमारा जो समांतर माध्य निकलेगा उसकी हम आगे चर्चा करेंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं कि x बार को हम समांतर माध्य बोलते हैं, सिग्मा x को पदों का मूल्य का योग, n को बोलते हैं पदों की संख्या, f को बोलते हैं आवर्ती और a को बोलते हैं कल्पित माध्य। तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करेंगे। तो इसमें एक उदाहरण दिया हुआ है, आ, रोल नंबर एक से लेकर दस तक छात्रों के रोल नंबर दे रखे हैं और उनके द्वारा प्राप्त अंक को हम प्राप्तांक बोलते हैं। इनमें बच्चों ने जो अंक प्राप्त किए। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमें समांतर माध्य प्रत्यक्ष व लघु रीति दोनों के माध्यम से हमें इसमें निकालना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक टेबल का निर्माण करेंगे। तो हमने यह टेबल का निर्माण किया, एक तरफ हमने रोल नंबर लिख लिए एक से लेकर दस तक और इनका हमने योग करा, एन बराबर टेन आया। उसके बाद प्राप्तांक को हमने x माना है, तो प्राप्तांक पूरे हमने ऊपर से यहाँ से ऊपर से नीचे तक लिखे हैं और ये प्राप्तांक को हम योग करेंगे। तो जैसे दिखाया गया है कि सिग्मा एक्स इसका जो टोटल आएगा वो 220 आएगा। तो हम प्रत्यक्ष विधि में केवल इतने का प्रयोग कर सकते हैं और लघु रीति में हम इसका प्रयोग करेंगे। इसके बाद हम कल्पित माध्य लेंगे। कल्पित माध्य वो संख्या होती है जो हम एक्स सीरीज में कहीं से भी एक संख्या ले सकते हैं और ऐसी संख्या लेंगे जिसको ऊपर की संख्याओं और नीचे की संख्याओं को घटाने में आसानी हो। तो हमने जैसे ये 20 संख्या ले ली है कल्पित माध्य, तो इससे हमें ऊपर की संख्या और नीचे की संख्या घटाने में आसानी होगी। तो हम इसको यहाँ पे लिख देंगे a बराबर 20 और इस वाली को जो रो है, इस वाली कॉलम को हम d मान लेंगे। अब प्राप्तांक x सूची में से ऊपर क्रम एक पर अंकित 30 में से संख्या 20 को घटाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं 30 संख्या को हम 20 वाली संख्या से घटाएंगे तो हमारा यहाँ पे जो संख्या आई वो प्लस टेन आई है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो प्लस टेन आई है। तो सारी संख्याओं को जो हमने ए ट्वेंटी लिया लगातार घटाते ऊपर से घटाते चले जाएंगे। जो संख्या 20 से बड़ी होगी वो प्लस में आएगी, धनात्मक होगी, और जो संख्या 20 से छोटी होगी वो ऋणात्मक होगी, वो माइनस में होगी। जैसे 20 में से 30 घटाया 10, 20 में से 28 घटाया प्लस 8, 20 में से 32 घटाया प्लस 12। ऐसे ही हम देखेंगे कि माइनस आठ आया, तो माइनस आठ कैसे आया? इस प्रकार सारे प्राप्तांक संख्याओं को कल्पित माध्य से घटाते जाएं। और जो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्रम संख्या 4 में, ये क्रम संख्या 4 में आप देख रहे हैं यहाँ पे माइनस आठ आया। तो ये माइनस आठ क्यों आया? क्योंकि हमारी जो 12 की संख्या है वो 20 से कम है। जो संख्या 20 से कम होगी वो ऋणात्मक होगी, उसमें माइनस आएगा। जैसे 18, 18 में से 20 घटाएंगे तो माइनस दो, 20 में से 20 गए शून्य होगा। इसी प्रकार 25 संख्या बड़ी है तो 20 में से 25 घटाएंगे तो प्लस फाइव होगा। ये छोटी है तो माइनस फाइव होगा, ये बड़ी है तो प्लस सिक्स, ये छोटी है तो माइनस सिक्स होगा। इस प्रकार अब हम क्या करेंगे, जितनी हमारी धनात्मक संख्या पॉजिटिव संख्या उसको एक तरफ लिख लेंगे, जैसे हमने यहाँ सारा लिखा है, और इसका हम जोड़ कर लेंगे तो ये 41 आया, 41। ऐसी जितनी हमारी ऋणात्मक है नेगेटिव संख्या उसको एक तरफ इकट्ठा कर लेंगे कॉलम में, ग्रुप में, और उनको जोड़ेंगे तो वो आएगी माइनस ट्वेंटी वन। एक संख्या हमारी पॉजिटिव धनात्मक 41 आई है और ऋणात्मक 21 आई है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को घटाएंगे, तो इनको घटाने से 41 माइनस ट्वेंटी वन तो हमारा आ गई संख्या 20। तो आप देख रहे हैं ये 20 संख्या यहां पर आ गई है, इसको हम पॉजिटिव बोलेंगे, ठीक है। अगर हमारा ये माइनस की जगह ये बड़ी संख्या होती तो माइनस में होता, लेकिन माइनस संख्या हमारी पॉजिटिव धनात्मक से कम है तो ये पॉजिटिव में आएगा 20।
अब हमने टेबल तैयार कर लिया है। टेबल तैयार करने के बाद अब हम आ, सूत्र का प्रयोग करेंगे। इसमें प्रत्यक्ष और लघु रीति का सूत्र हम इसमें प्रयोग करेंगे। तो प्रत्यक्ष रीति का सूत्र आप देख रहे हैं यहाँ पर x bar is equal to sigma x बटे एन, ये प्रत्यक्ष रीति का सूत्र है। इसी प्रकार लघु रीति का जो सूत्र है वो सिग्मा एक्स बराबर ए प्लस ई डी बटे एन, जो हमने ई डी लिया था ये, और ए हमने यहाँ पे कल्पित माध्य ले लिया वो ये है 20। अब हम इनकी टर्म्स को देख लेते हैं। एक्स बार को हम समांतर माध्य बोलेंगे, सिग्मा एक्स को बोलेंगे पदों का योग, एन को पदों की संख्या और ए को बोलेंगे कल्पित माध्य। अब समांतर माध्य हल करेंगे हम सबसे पहले प्रत्यक्ष रीति से। तो इसमें जो हमारे टर्म्स है सिग्मा एक्स, तो हमारा टोटल आया 220, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये 220 आया है, और एन हमारी पदों की संख्या है जो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी आई है 10, तो इसे बोलेंगे पदों की संख्या, ये आई हमारी 10। तो हमने सिग्मा एक्स लिखा और यहाँ पर सिग्मा एक्स में 220 और एन हमारे हो गया 10। अब हम इसको भाग करेंगे, हम इसमें 10 से इसको डायरेक्ट भाग कर सकते हैं, 0 0 काटेंगे तो 22 संख्या आएगी। तो हमारा x जो संख्या है वो 22 आई, इसी को हम समांतर माध्य 22 कहेंगे। अब हम लघु रीति से समांतर माध्य निकालेंगे। अभी हमने प्रत्यक्ष से निकाला था, अब लघु रीति से। तो लघु रीति में आप देख रहे हैं कि इसमें एक थोड़ा सा अंतर आया, इसमें ए प्लस सिग्मा डी बटे एन आया। टर्म्स है इसकी, ईडी होगा हमारा 20, एन वही 10 और ए हमने 20 लिया था। यहाँ पे हमने ए, यहाँ पे हमारा जो ए है ये 20 20 से हमने संख्या घटाई थी। अब ए की जगह आप देख रहे हैं यहाँ पे 20 आया है, प्लस ईडी 20 बटे 10। तो यहाँ पे 10 से हम 20 को भाग करेंगे तो हमारा 2 आएगा। तो आप देख रहे हैं x is equal to twenty plus two, हमने इस संख्या को इससे भाग करा तो 2 आया, और तो 20 प्लस 2 हमारा क्या हो गया 22। तो आप देखेंगे x is equal to 22, अर्थात समांतर माध्य हमारा क्या आया 22। तो आप एक चीज को यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं कि लघु रीति हो चाहे आपकी प्रत्यक्ष रीति हो, दोनों से हमारा जो समांतर माध्य है वो एक ही आना चाहिए। जब वो दोनों उत्तर एक ही आएंगे तब हम मानेंगे कि हमारा जो हमने समांतर माध्य निकाला वो एकदम ठीक है।
अभी तक आपने व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करी। अब हम खंडित श्रेणी के प्रयोग से समांतर माध्य की गणना करते हैं। तो इसका एक उदाहरण ले लेते हैं कि निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष व लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करें। तो इसमें भी हम प्रत्यक्ष और लघु रीति दोनों का प्रयोग करेंगे। इसमें काल संख्या में शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात दिया हुआ है और यहाँ पे आवर्ती आ गया है, जिसको हम इंग्लिश में फ्रीक्वेंसी कहते हैं। चौदह, इक्कीस, पच्चीस, तैतालीस, फिफ्टी वन, चालीस, थर्टी नाइन, बारह आ गया है। अब आप देख रहे हैं इसमें हमने हरे रंग से प्रत्यक्ष रीति और लाइट ग्रीन से हम लघु रीति, दो अलग अलग कॉलम हमने इसमें बना लिए हैं। तो सबसे पहले हम काल संख्या को हम x मान लेते हैं। काल संख्या को हमने x माना और पूरी संख्या हम यहाँ से यहाँ तक उतार लेंगे। जीरो से लेकर सात संख्या तक हमने इसको उतार लिया। इसके बाद आवर्ती फ्रीक्वेंसी, इसको हम f लिखेंगे और जैसे आपने देखा जीरो के आगे चौदह, एक के आगे इक्कीस, इस प्रकार हम इसको पूरा यहाँ पे लिख लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका यहाँ पे हम टोटल कर देंगे पदों को, तो n बराबर 245 हमारी यहाँ पे संख्या आ गई है। इसके बाद अगला कॉलम लेंगे हम XF। XF का मतलब हो गया x और f को गुणा करना आपस में। तो काल संख्या और आवर्ती को हम गुणा करेंगे तो हमारी ये संख्या प्राप्त होगी। जीरो को हम चौदह से गुणा करेंगे तो हमें ये प्राप्त होगा। एक को इक्कीस से गुणा करेंगे तो इक्कीस आएगा। दो को पच्चीस से गुणा करेंगे तो पचास आएगा। ऐसे ही लगातार हम गुणा करते चले जाएंगे तो हमारी संख्या ऊपर से नीचे आती जाएगी और बाद में हम इस सारी संख्या को जोड़ेंगे तो हमारा सिग्मा एक्स एफ बराबर टू नाइन टू टू संख्या हमारी आ जाएगी, नौ सौ बाईस संख्या हमें प्राप्त हो जाएगी। तो इसकी गणना हम प्रत्यक्ष रीति में हम इनका प्रयोग करते हैं और अप्रत्यक्ष जिसको लघु रीति कहते हैं उसके लिए हमें फिर कल्पित माध्य लेना होगा और इसको हम डी बोलेंगे, इस, इस कॉलम को हम डी ले लेंगे। तो कल्पित माध्य हम एक्स सीरीज में से लेंगे तो हम कोई बीच की संख्या ले लेंगे, जैसे हमने तीन ले ली बीच की संख्या, क्योंकि इससे हमें ऊपर को घटाना आसान होगा और नीचे को घटाना आसान होगा। अगर हम बड़ी संख्या लेते हैं और ज्यादा छोटी लेते हैं तो हमारी ये संख्या भी छोटी बड़ी आएंगी, इसलिए हम बीच की संख्या लेते हैं। हमने तीन ले लिया है तो तीन से हम तीन से तीन को घटाएंगे तो हमारा शून्य आएगा, तीन से दो को घटाएंगे तो माइनस एक, क्योंकि हमारी तीन से दो वाली संख्या छोटी है। तो जो भी संख्या हमारी कल्पित माध्य से कम होगी वो माइनस में आएगी और कल्पित माध्य से जो बड़ी होगी पॉजिटिव में आएगी। अब तीन में से एक को घटाएंगे तो दो आएगा और तीन में से शून्य को घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा। इसी प्रकार तीन से चार को घटाएंगे तो प्लस वन आएगा, क्योंकि ये संख्या हमारी बड़ी थी इसलिए प्लस वन आया। चार, तीन से पांच को घटाएंगे तो प्लस टू, तीन में से छः को घटाएंगे तो प्लस तीन और लास्ट में तीन में से सात को घटाएंगे तो प्लस चार हमारी संख्या आ जाएगी। अब हम इसे एफ डी, एफ डी का मतलब फ्रीक्वेंसी को हमें विचलन से जो हमारे संख्या आई है उससे गुणा करेंगे तो एफ और डी, तो एफ हमारी आवृत्ति हो गई और डी हमारा विचलन हो गया। इन आपस में गुणा करेंगे तो हमें ये वाली संख्या प्राप्त होगी। तो चौदह में से तीन को हम गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा बयालीस। इक्कीस से हम दो को गुणा करेंगे तो माइनस कितना होगा बयालीस। पच्चीस को एक से करेंगे तो माइनस पच्चीस। तैतालीस को शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य आएगा। इस प्रकार इक्यावन को एक से करेंगे तो इक्यावन आएगा, दो को चालीस से करेंगे तो अस्सी आएगा, तीन को थर्टी नाइन से करेंगे तो एक सौ सत्रह और बारह को चार से गुणा करेंगे तो अड़तालीस आएगा। अब हम क्या करेंगे, इन संख्याओं के आधार पर जो लघु रीति है उसका प्रयोग हम करेंगे। तो इसमें जो हमारी 180 संख्या 187 संख्या आई, इसमें हमने माइनस संख्या एक तरफ कर ली और प्लस एक कर ली, उन्हें घटा के जो संख्या प्राप्त आई वो 187 है, जिसको हम बाद में बताएंगे आपको। तो प्रत्यक्ष रीति से हमें सबसे पहले कैसे इसको हल करना है, तो प्रत्यक्ष रीति का जो हमारा सूत्र है ये खंडित श्रेणी में वो है एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एक्स बटे एन। तो ये वाली जो हमारी संख्या है, तो ये देखो nine two two sigma X F, X F हमारी नाइन टू टू आई और पदों की संख्या हमारी है टू फोर्टी फाइव ये। तो हम टू फोर्टी फाइव से नाइन हंड्रेड ट्वेंटी टू को अगर हम भाग करेंगे तो हमारा जो संख्या आएगी वो थ्री दशमलव छिहत्तर आएगी। तो समांतर माध्य हमारा हो गया थ्री पॉइंट सेवन सिक्स और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स बार बराबर थ्री पॉइंट सेवन सिक्स। इसके बाद हम लघु रीति का प्रयोग करेंगे। लघु रीति के माध्यम से जो हमारा समांतर माध्य आएगा उसको हम देखो कैसे गणना करते हैं। तो एक्स बार बराबर A plus sigma F D बटे एन, तो इस सूत्र का हम प्रयोग करेंगे लघु रीति में। यहाँ पे ए हमारा तीन है जो हमने यहाँ पे लिया था, ए पद विचलन जो हमने विचलन लिया था यहाँ पे ए कल्पित माध्य ए लिया था, तो ये तीन है प्लस 187, ये हमारी जो संख्या आई 187। अब ये कैसे आई ये देखिए, इनको हमने माइनस को एक तरफ ऐड किया तो माइनस एक सौ नौ और प्लस को हमने एक तरफ ऐड किया तो ये आ गया दो सौ छियानवे। अब दो सौ छियानवे को एक सौ नौ से हम घटाएंगे तो हमें ये संख्या प्राप्त होगी 187।
तो हमने यहाँ पे लिखा और एन हमारा 245 है। अब हम 245 से 187 को क्या करेंगे, भाग देंगे या काटेंगे, तो हमारा जो आएगा वो आएगा दशमलव छिहत्तर। यह हमें संख्या प्राप्त हुई। अब दशमलव छिहत्तर को तीन से हम जोड़ेंगे तो हमारे को प्राप्त होगा तीन दशमलव छिहत्तर हमारी संख्या आई। इसको ही हम समांतर माध्य कहेंगे और इसको हम इस तरह लिखेंगे 3.76। तो ये थी खंडित श्रेणी। इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि इस वाली सीरीज में आवर्ती, आवर्ती आ जाती है, तो आवर्ती को हम इसमें एफ मानते हैं। तो आपने देखा होगा सूत्र में भी सिग्मा एक्स एफ यहाँ पे आ-, आवर्ती आ गई थी। समांतर माध्य को अवंछित श्रेणी के माध्यम से गणना करेंगे। तो इसके लिए हम एक उदाहरण ले लेते हैं कि निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष व लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य की परिकल्पना कीजिए। तो अवंछित श्रेणी हमें कैसे पता चलता है? तो इसमें जो हमारा वर्ग अंतराल होता है वो इस प्रकार होता है, जैसे प्राप्तांक 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 और 40 से 50। तो जब इस प्रकार का व-, वर्ग अंतराल होता है तो इसको हम अवंछित श्रेणी कहते हैं। तो 0 से 10 के अंतर्गत छात्रों की जो संख्या थी वो थी 10, 10 से 20 के अंतर्गत 12, ऐसे 20 से 30 के अंदर 20। तो ये पूरी छात्रों की संख्या है। अब हमें इसके लिए, अ, एक टेबल बनाएंगे। तो खंडित श्रेणी और अवंछित श्रेणी में केवल एक ही अंतर होता है कि हम इसमें, अ, मध्य मूल्य जिसको मिड वैल्यू कहते हैं उसको हम इसमें शामिल करते हैं। तो इसका जो सूत्र है वो इस प्रकार है मिड वैल्यू का L one plus L two बटे टू। एल वन मतलब होता है लोअर लिमिट, इसको हम लोअर लिमिट बोलते हैं एल वन, और इसको अपर लिमिट बोलते हैं एल टू, और इनको दो से हम भाग कर देते हैं तो हमारी संख्या मिड वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। जैसे 0 और 10 को हमने ऐड किया तो हमारे को संख्या मिली 10, इसको 2 से हम भाग करेंगे तो 5 आएगा। ऐसी 10 और 20 को हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा 30, 30 को अगर हम 2 से भाग करेंगे तो हमारी संख्या आ जाएगी 15, ऐसी 25 आ जाएगी, ऐसी 35 आ जाएगी, ऐसी 45 आ जाएगी। तो यहाँ पर हमें, अ, जो क्लास इंटरवल है इसको हम मिड वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे, मिड वैल्यू हम इसकी निकालेंगे। और इसके बाद प्रत्यक्ष रीति से हम वही निकालेंगे समांतर माध्य, और लघु रीति से समांतर माध्य निकालेंगे अवांछित श्रेणी के अंतर्गत। इसमें आवर्ती एफ को हम आवर्ती मान लेते हैं, जो छात्रों की संख्या है वो आवर्ती कहलाएगी। तो आवर्ती हमने यहाँ लिख दिया 10, 12, 20, 18 और 10। आवर्ती का हमारा जो टोटल है पदों की संख्या वो हो गई 70। अब हम क्या करेंगे, X और F की वैल्यू निकालेंगे तो x और F को हम जब आपस में गुणा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें x और F की वैल्यू प्राप्त होती रहेगी। तो पाँच से हम 10 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे को 50 संख्या प्राप्त होगी। 15 से 12 को करेंगे तो 180, 25 से 20 को करेंगे तो 500, 35 से 18 को करेंगे तो 630 और 45 को 10 से करेंगे तो 450 संख्या हमें प्राप्त होगी। अब हम एक्स एफ का टोटल कर लेंगे पूरा, तो इसको ये कहलाएगा सिग्मा एक्स एफ बराबर 1810। ये हमारा टोटल हमें संख्या प्राप्त हो गई। अब हम लघु रीति के माध्यम से भी इसको कैलकुलेट करेंगे। तो लघु रीति के अंतर्गत हम कोई भी मिड वैल्यू में से कोई भी एक संख्या बीच की ले लेंगे। तो हमने 25 संख्या बीच की ले ली है। तो यहाँ पे देखिए a is equal to twenty five और इसको हम d संख्या मान लेंगे। तो 25 में से 25 को घटाएंगे तो हमारी संख्या आएगी शून्य, 25 में से 15 को घटाएंगे तो माइनस टेन। मैंने पहले भी बताया था कि जो हमारा कल्पित माध्य से जो संख्या छोटी होगी माइनस में होगी और जो बड़ी होगी वो पॉजिटिव में होगी। इसके 25 में से 5 को घटाएंगे तो संख्या आएगी माइनस बीस। ऐसे ही 25 को 35 में से घटाएंगे तो प्लस टेन और 45 से घटाएंगे तो प्लस ट्वेंटी आएगी। अब हमें एफ डी की वैल्यू निकालनी है, फ्रीक्वेंसी इंटू डी। तो एफ और डी इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो 10 को हमने माइनस ट्वेंटी से इंटू करा तो हमें संख्या प्राप्त होगी माइनस टू हंड्रेड। बारह को 10 से किया माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी, बीस को जीरो से किया तो जीरो, अठारह को 10 से किया तो एक सौ अस्सी, दस से बीस को किया तो दो सौ। इसमें फिर हम वही करेंगे, माइनस माइनस को एक तरफ जोड़ लेंगे, प्लस प्लस को हम एक तरफ जोड़ लेंगे और उनको फिर आपस में घटाएंगे तो हमें जो संख्या प्राप्त होगी वो आएगी प्लस सिक्सटी। तो ये था प्रत्यक्ष और लघु रीति का जो हमने टेबल बनाया वो था ये। अब हम इसके आधार पर गणना करते हैं। तो सबसे पहले हम प्रत्यक्ष रीति के माध्यम से गणना करेंगे। तो इसमें प्रत्यक्ष रीति का जो फॉर्मूला है वो है एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एफ बटे एन। तो एक्स एफ की वैल्यू हमारी है 1810 जो यहाँ पर आई है, ये वाली वैल्यू आई है, और 70 हमारा एन आया, पदों की संख्या आई है। 70 से हम इसको आपस में काटेंगे या भाग देंगे तो 25.86 हमें संख्या प्राप्त होगी और यही हमारा समांतर माध्य कहलाएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इसके बाद हम लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य निकालेंगे। तो इसमें हमने ए ले लिया, ए कल्पित माध्य, प्लस सिग्मा एफ डी बटे एन। तो कल्पित हमारा माध्य हमारा हो गया 25, जो यहाँ पे हमने ले रखा है 25, प्लस 60 हमारा जो एफ डी संख्या आई ये वाली 60 प्लस हमने यहाँ ले ली, और एन पदों का योग जो 70 है। अब 70 में से हम 60 को भाग देंगे तो हमें जो संख्या प्राप्त होगी वो होगी 0.86, और इसको हम 25 से प्लस करेंगे तो हमारी संख्या आ जाएगी 25.86। तो हमारा जो समांतर माध्य निकला 25.86 है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखिए कि प्रत्यक्ष विधि से भी वही हमारा समांतर माध्य आया और लघु रीति से भी हमारा समांतर माध्य वही आया, अर्थात दोनों विधियों का प्रयोग करके हमारा जो समांतर माध्य है वो एक ही आना चाहिए। तो ये था अवंछित श्रेणी के अंतर्गत समांतर माध्य की गणना। पद विचलन रीति, यहाँ रीति भी अवंछित श्रेणी की तरह है, इसमें बस थोड़ा सा मामूली सा अंतर है। तो इस उदाहरण से हम देख लेते हैं इसको। निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष और लघु रीति के माध्यम से हम समांतर माध्य निकालेंगे। इसमें प्राप्तांक 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 दिया हुआ है। ऐसी छात्रों की संख्या 10, 12, 20, 18, 10 दे रखी है। तो इसको हम प्रत्यक्ष रीति के लिए हम दो कॉलम बनाएंगे और लघु रीति के लिए भी हम तीन कॉलम बनेंगे। इसमें इसमें ये कॉलम D1 ये अलग से बनेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्राप्तांक में 0 से 10, 10 से 20 लिखते हैं। फिर हम मध्य मूल निकालेंगे, मिड वैल्यू L1 L2 का, इन दोनों को जोड़ के दो से भाग करके जो संख्या आएगी वो मिड वैल्यू कहलाएगी। इसके बाद छात्रों की संख्या को हम आवर्ती कहेंगे, F इसको मानेंगे। तो हमने 10, 12 यहाँ पूरी संख्या लिख दी है छात्रों की। तो जितने भी पद हैं उनको हम यहाँ पे जोड़ेंगे तो इसका जो पदों की संख्या का टोटल आएगा वो 70 आएगा। फिर हम x और f इन दो को गुणा करेंगे आपस में तो हमें x और f की वैल्यू प्राप्त होगी। जैसे 5 को हम 10 से गुणा करेंगे तो हमें आ, क्या प्राप्त होगा, 50। ऐसी 12 से हम 15 को करेंगे तो 180 आएगा। इस प्रकार सारी संख्याओं को गुणा करके हमारे को सिग्मा एक्स एफ की वैल्यू प्राप्त होगी जो 1810 रुपये होगी।
तो ये था प्रत्यक्ष रीति के लिए जो हमें संख्याएं चाहिए थी। अब हम लघु रीति के लिए भी निकाल लेते हैं। तो हमने जो कल्पित माध्य है 25 लिया है, बीचों बीच की संख्या हम ले लेते हैं, ये 25 हमने ले लिया है, इसको डी मानेंगे। तो जैसी पहले भी बताया कि 25 से ऊपर को घट घटाते चले जाएंगे, 25 में से 25 घटाया शून्य आया, 25 में से 15 घटाया माइनस दस और 5 घटाया तो माइनस बीस। ऐसे यहाँ पे प्लस आ जाएगा क्योंकि 35 संख्या 25 से बड़ी है, ऐसी यहाँ पर आए। अब हम जो पद विचलन रीति है इसमें हमने डी वन ले लिया है, हम इस वाली संख्याओं को और कम कर देंगे। तो हम इसमें क्या करेंगे, इन संख्याओं को 10 से भाग कर देंगे। 10 से भाग करने से क्या होगा, इस संख्या जो 20 थी ये केवल 2 रह जाएगी, तो माइनस टू हो गई या माइनस वन हो गई, जीरो का जीरो, प्लस वन और प्लस टू। अब लास्ट वाली जो संख्या है एफ डी वन, इसको हम निकालेंगे तो ये फ्रीक्वेंसी आवर्ती से ये वाली संख्या गुणा होगी, यहां से लेकर ये वाली संख्या हम आपस में गुणा करेंगे ये वाली डी वन वाली को, तो एफ इंटू डी वन हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो 10 को हमने 2 से इंटू किया तो कितना आया माइनस ट्वेंटी, बारह को 1 से किया तो माइनस बारह, बीस से जीरो को जीरो, अठारह को एक से किया तो अठारह और 10 से 2 को किया 20। अब हम इसमें माइनस माइनस को एक तरफ जोड़ लेंगे और प्लस प्लस को एक तरफ जोड़ लेंगे, इन दोनों को फिर हम घटाएंगे आपस में तो हमें प्लस छह संख्या प्राप्त होगी। तो पद विचलन रीति में क्या होता है, जो हमारा टर्म्स होता है इनको शॉर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, 10 से इसको भाग कर देते हैं डी को, तो इससे क्या होता है, ये संख्या हमारी कम आती है, छोटी आती है, जिससे हमें आगे कैलकुलेशन करने में आसानी होती है। अब हम सूत्र का प्रयोग करेंगे, पहले करेंगे प्रत्यक्ष रीति का। तो प्रत्यक्ष रीति में जो हमारा सूत्र है वही है जो पहले था, एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एफ बटे एन। तो इसमें जो वैल्यू आई थी 1810, ये यहाँ पे आई हुई है, और 70 हमारा एन है, इससे हमने इसको भाग किया तो 25.86 हमारा समांतर माध्य यहाँ पर आ गया है। अब हम लघु रीति में देखते हैं, इसमें भी सेम है लेकिन इसमें अंतर केवल यहाँ पर आया आई, आई जो मैंने आपको बताया था कि हमने यहाँ पे 10 से भाग किया, हमने टेन से भाग किया इस वाली संख्या को। तो यहाँ पे आई हमने लिया है और बाकी वही है x कल्पित माध्य। तो कल्पित माध्य हमारा 25 है जो हमने यहाँ पे लिया था, ये देखिए 25 प्लस सिग्मा एफ डी हमारा 6 आया है, ये ये संख्या हमारी 6 आई है और एन हमारा 70 है, इंटू टेन आएगा। यहाँ पे केवल पद विचलन रीति में इसी का अंतर आता है इंटू आई का। तो हमने 10 लिया क्योंकि हमने 10 से इसको भाग किया था। अब 25 प्लस इससे इसको काटेंगे तो टेन वन जा टेन और टेन सात आ जाएगा और सात को हम छह से अगर भाग करेंगे तो हमारा दशमलव आठ छः आएगा। तो दशमलव आठ छः को पच्चीस से हम जब ऐड करेंगे, जोड़ेंगे तो पच्चीस दशमलव आठ छः हमारा Mean समांतर माध्य आएगा। तो आप देख रहे हैं कि प्रत्यक्ष विधि और लघु रीति दोनों से हमारा जो समांतर माध्य है वो बराबर आया पच्चीस दशमलव आठ छः। तो ये था पद विचलन रीति। मध्यका किसे कहते हैं? परिभाषा के अनुसार मध्यका आरोही या अवरोही क्रम में समंक माला के विभिन्न पदों के मध्य का मूल्य होती है। एक और समंक माला को दो भागों में इस प्रकार बांटती है कि उसके एक ओर के सब पद उससे कम मूल्य के तथा दूसरी ओर के सब पद उससे अधिक मूल्य के होते हैं। इसको हम उदाहरण की सहायता से समझ सकते हैं। जैसे निम्न संख्याओं से हमें मध्यिका की गणना करनी है तो इसके लिए हम सबसे पहले पदों को आरोही क्रम में रखेंगे। आरोही क्रम में छोटी से बड़ी संख्या में हम पदों को रखेंगे। जैसे हमने पहले तीन रखा, फिर चार, फिर छह छह, सात, इस प्रकार ये सारी संख्या आपको बढ़ते क्रम में दिखाई दे रही है। उसके बाद हम मध्यिका का सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, m बराबर size of n plus one बटे दो। तो m का मतलब होता है मध्यिका का मूल्य और n का मतलब होता है पदों की संख्या। अब हम सूत्र के अनुसार संख्याओं को इसमें रखेंगे तो n हमारा है 9, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक हमारे जितने पद हैं उनकी संख्या है 9 प्लस एक बटे दो। तो इसको जैसे हम प्लस करेंगे 9 और एक दस, दस को दो से भाग करेंगे तो हमारा पांच आएगा। तो इसको हम लिखेंगे m size of fifth, तो भाग करके हमें पांच मिला। तो फिफ्थ साइज में हमारा जो आइटम है मध्य का है वो सात कहलाएगी। तो यहाँ पे हमारा उत्तर आया सात, मध्य का हमारी सात हुई। कैसे हुई ये यहाँ पे देखते हैं। तो जो हमारे पदों की संख्या जब हमने यहाँ से भाग करा तो पांचवी संख्या एक दो तीन चार पांच, तो हमारी जो पांचवी संख्या है वो क्या कहलाई, सात। तो यही मध्यिका होगी। यहाँ से सात से इधर वाली जितनी भी संख्या है ये कम मूल्य वाली होंगी और यहाँ से यहाँ तक जितनी संख्या होंगी ये अधिक मूल्य वाली होंगी। तो इसी को माध्यिका कहते हैं। माध्यिका के गुण और दोष। माध्यिका के गुण यह बहुत सरल और बड़ी सुगमता से इसको हम समझा सकते हैं या समझ सकते हैं। इसके निर्धारण निश्चित और शुद्ध होता है। पदों की कुल संख्या मात्र से ही हम माध्यिका ज्ञात कर सकते हैं। इसके कुछ दोष भी हैं। माध्यिका के पदों की संख्या से गुणा करने पर पदों का कुल योग हमें मालूम नहीं होता। यदि पदों के विस्तार में असाधारण भिन्नता हो, होगी तो जो हमारे निष्कर्ष हैं वो भ्रमिक होंगे। इसे ज्ञात करने के लिए समस्त समंकों का प्रयोग नहीं होता है। तो ये थे माध्यिका के गुण और दोष। माध्यिका का उपयोग कहाँ कहाँ माध्यिका का उपयोग होता है, क्योंकि ये बहुत सरल विधि है और इससे समझना बहुत आसान है। इसके द्वारा गुणात्मक तथ्य जैसे स्वास्थ्य, बुद्धिमत्ता आदि का अध्ययन किया जा सकता है। इसी कारण सामाजिक समस्याओं के विश्लेषण में यह बहुत अधिक उपयोगी है। माध्यिका की गणना के प्रकार। माध्यिका की गणना तीन प्रकार से की जा सकती है, जैसे व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से, खंडित श्रेणी के माध्यम से और अवांछित श्रेणी के माध्यम से। व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित श्रेणी और अवांछित श्रेणी में माध्यिका निकालने के लिए हम विभिन्न प्रकार के सूत्रों का इस्तेमाल करते हैं। इसमें व्यक्तिगत श्रेणी में आप देख रहे हैं m बराबर size of n plus one बटे दो से हम इसको निकालेंगे तो इसमें m मध्य का मूल्य होगा और n पदों की संख्या कहलाएगा। खंडित श्रेणी में अगर हमें मध्य का निकालना तो हमें सबसे पहले CF cumulative frequency संचय आवृत्ति का निकालना होगा। उसके बाद हम यही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे m बराबर size of n plus one बटे दो। उसके बाद अवांछित श्रेणी में अगर हमें माध्यिका निकालनी है तो सबसे पहले m हमें निकालना होगा साइज ऑफ n बटे दो। उसके बाद हम ये वाला सूत्र का इस्तेमाल करेंगे m बराबर L one plus I upon F bracket में m माइनस सी। तो L1 हमारी मध्यका वर्ग की निचली सीमा होती है, आई वर्ग विस्तार होता है, एफ आवर्ती कहलाता है, एम मध्यका संख्या कहलाती है और सी संचय आवर्ती कहलाती है, जिसको हम आगे समझेंगे कि इसे हमें कैसे प्रयोग करना है। तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत श्रेणी में मध्य का मूल्य ज्ञात करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक टेबल बना लेंगे। टेबल में हम एक तरफ क्रम संख्या लिखेंगे तो हमारे पास जो पद है टोटल वो है ग्यारह। यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी हमारे पद हैं इनकी संख्या कितनी है, ग्यारह है। अब पदों का आकार को हम आरोही क्रम के अनुसार लिखेंगे, छोटे से बड़े में लिखेंगे। सबसे छोटी संख्या हमारी एक है तो हम यहाँ पहले एक लिखेंगे, फिर तीन, फिर तीन, फिर चार, इस प्रकार हम सबसे बड़ी संख्या नीचे लिखेंगे। अब हम मध्य का निकालने के लिए सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, m बराबर size of n plus one बटे दो। तो यहाँ पे पदों की संख्या हमारी थी ग्यारह, तो ग्यारह प्लस एक बटे दो, तो ये आई हमारी बारह दशम बारह बटे दो। दो से हम इसको भाग करेंगे तो कितना आएगा हमारा, छह आएगा। तो छह को छह में हम यहाँ पे देखेंगे कि m बराबर size of six item is equal to five, तो यहाँ पे हमारी मध्य का पांच आई है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, यहाँ पे सिक्स हमारा जो साइज निकला था, ये वाला साइज हमारा सिक्स आया था, तो इसके आगे आप देख रहे हैं पदों का आकार पांच है, तो ये हमारा मध्य का कहलाएगा। इससे ऊपर की सारी संख्या हमारी आ, कम मूल्य की होंगी और इससे नीचे की हमारी जितनी भी संख्या है वो अधिक अधिक मूल्य की होंगी। तो इसको बोलते हैं व्यक्तिगत श्रेणी। एक और उदाहरण लेते हैं। निम्न संख्याओं में मध्य का मूल्य यहाँ पे हम ज्ञात करेंगे। पहले वाले में और इसमें यह अंतर है कि यदि पदों की संख्या सम होगी या इवन होगी, जैसे यहाँ पे इवन है, तो हमें दूसरा इसमें सूत्र का इस्तेमाल करना होगा। अब उसको हम कैसे करेंगे वो यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले हम m बराबर size of n plus one बटे दो का इस्तेमाल करेंगे मध्य का निकालने के लिए। फिर हमने n लिया जो दस है प्लस एक बटे दो, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो संख्या है वो आ, सम संख्या कहला रही है। हमने जब इसको प्लस किया दस से एक तो ये ग्यारह हो गई। अब दो से हम इसको जब भाग करेंगे तो ये हमारी 5.5 आएगी। तो 5.5 आने से के सामने क्या होगा कि हमें ये वाला सूत्र का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि 5.5 जो हमारी संख्या आई वो इनमें कहीं भी मैच नहीं कर रही है, इसमें अलग है। तो हमें दोनों संख्या लेनी पड़ेगी। पांचवी संख्या में जो पदों का आकार है नौ है और छठी में दस है और इसको हम फिर दो से भाग करेंगे। तो आपने देखा कि पांचवा आइटम और छठे आइटम दोनों को हमने यहाँ पे जोड़ा, नौ पांचवा आइटम प्लस दस हमारा छठा आइटम है। तो इसको जोड़कर हम दो से इसको भाग करेंगे तो उन्नीस बटे दो होगा, दो से इसको भाग किया तो 9.5 आएगा। व्यक्तिगत श्रेणी का हम एक और उदाहरण लेते हैं। जब संख्याएँ पदों की संख्याएँ जब सम होती हैं या इवन होती हैं तो उसे हम कैसे हल करेंगे वो यहाँ पे हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम टेबल का निर्माण करेंगे जिसमें हमारी क्रम संख्या 10 है और आप देख रहे हैं कि ये सम संख्या है और पदों का आकार को हम आरोही क्रम में बदलेंगे, छोटे से बड़ा। तो पाँच सात सात आठ हमने देखा ये आरोही क्रम में हमने इसे कर दिया है। तो आरंभ में सबसे छोटी संख्या और लास्ट तक ये सबसे बड़ी संख्या है। अब मध्यका निकालने के लिए वही सूत्र है, M size of N plus one बटे दो। तो size of ten plus one, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो पदों की संख्या वो दस है और एक हमने प्लस कर दिया इसके साथ, तो ग्यारह बटे दो हो गई। दो से जब हम ग्यारह को यहाँ पे भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो पाँच दशमलव पाँच आएगी। तो ये हमारी संख्या आई पाँच दशमलव पाँच। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि साइज ऑफ 5.5 आइटम क्रम संख्या में आपको यह 5.5 आइटम नहीं दिखाई दे रहा है। तो हम इसके लिए ये वाला सूत्र इस्तेमाल करेंगे, size of fifth item plus size of sixth item बटे दो। ये वाला हम आइटम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि फाइव और सिक्स हमें यहाँ पे क्रम संख्या लेंगे और इनका जो पांच क्रम है उसका जो पदों का आकार है वो नौ है और छठे का दस। तो इनको एक साथ हम जोड़ेंगे। तो हमने यहाँ पे देखा कि नौ प्लस दस बटे दो हमने इसको जोड़ा है, तो यहाँ पे दस प्लस नौ उन्नीस हो गया और दो से हम उन्नीस को जब भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो आएगी नौ दशमलव पाँच। तो यहाँ पे जो हमारी मध्यका है जो हम तो नाइन पॉइंट फाइव यहाँ पर हमारा मध्यका आएगी। तो इस तरह से हम मध्यका निकाल सकते हैं जब पदों की संख्या सम हो, इवन हो।
अब आता है खंडित श्रेणी। खंडित श्रेणी में मध्यका निकालने के लिए आ, हम आ, कैसे इसका इस्तेमाल करते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि छात्रों के रोल नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं 4.5, 5.0, 4.5 और आवृत्ति यहाँ पे दी हुई जिसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ये यहाँ पे दे रखी है। तो सबसे पहले हम इसका एक टेबल बनाएंगे। इसमें जो हमारे रोल नंबर हैं वो हम इस तरफ लिखेंगे 4.5 से लेकर 11.0। फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति है 1 2 3 4 हम यह पूरी की पूरी यहाँ लिखेंगे, फिर हम इसका टोटल करेंगे तो चार सौ सत्तावन हमारा फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति उसका टोटल आया। अब हम खंडित श्रेणी में मध्यिका निकालने के लिए हमें सीएफ की आवश्यकता होती है, जिसको संचय आवृत्ति बोलते हैं, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी बोला जाता है। तो इसको हम ऐड करते चले जाएंगे, जैसे एक को हम एक ही रखेंगे, एक को हम अगर दो के साथ ऐड करेंगे तो हमारा तीन आएगा, तीन को चार के साथ ऐड करेंगे तो सात आएगा, सात को पांच के साथ ऐड करेंगे तो बारह आएगा। इस प्रकार हम सभी को एक एक करके इनके साथ ऐड करते चले जाएंगे पिछले वाले मूल्य के साथ। तो हमारा आप देख रहे हो कि ये दोनों संख्या बराबर आई, तो अंतिम जो मूल्य है वो चार सौ सत्तावन आया। अब हम इसका वही सूत्र इस्तेमाल करते हैं, तो m size of n plus one बटे दो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो m का जो साइज है, n जो पदों की संख्या है सी एफ, ये यहाँ पर हमारी पदों की संख्या चार सौ सत्तावन आई है और इसको हम प्लस वन कर देंगे तो बटे दो करेंगे। अब जैसे आप ये करोगे तो ये चार सौ अट्ठावन आ जाएगा, तो दो से चार सौ अट्ठावन को हम भाग करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो साइज आएगा वो 299 आइटम पे आएगा, क्योंकि 299 आइटम संचय आवृत्ति में कहीं दिखाई नहीं दे रहा है और ये संख्या संचय आवृत्ति में 294 के अंतर्गत आएगी, इस वाली संख्या के अंतर्गत ये आएगी। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं कि m 8.5 आया, ये वाली संख्या आएगी, क्योंकि 299 संख्या इससे बड़ी है और इससे छोटी है, तो इसके अंतर्गत ये वाली संख्या आएगी। तो जब ये वाली संख्या के अंतर्गत आएगी तो हमारा जो मध्य का मूल्य है वो 8.5 यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि मध्य का मूल्य 8.5 आया है, तो ये खंडित श्रेणी के अंतर्गत इस प्रकार हम मध्यिका को निकाल सकते हैं। अविच्छिन्न श्रेणी में मध्यिका कैसे ज्ञात करते हैं इसको अब हम यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि अविच्छिन्न श्रेणी में जो प्राप्तांक होते हैं वो इस प्रकार के होते हैं, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास।
और जो छात्रों की संख्या है वो यहाँ पे दी हुई है चौदह, पच्चीस, चौंतीस, बारह और पंद्रह। तो अब इनके आधार पर हम एक तालिका बनाते हैं जिसमें हमने प्राप्तांक यहाँ पे लिखे हैं जीरो से दस, दस से बीस और छात्रों की संख्या को हम आवर्ती फ्रीक्वेंसी मानेंगे चौदह, पच्चीस, चौंतीस, बारह और पंद्रह। तो इनका जो हमारा टोटल है पदों का वो आ गया पदों की संख्या सौ। अब हम सी एफ निकालेंगे। सी एफ होता है क्यूमुलेटिव की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, संचय आवर्ती। इसमें पदों को एक साथ एक के बाद एक जोड़ा जाता है, जैसे चौदह का चौदह, चौदह से पच्चीस को जोड़ेंगे तो थर्टी नाइन आएगा, थर्टी नाइन को चौदह चौंतीस से जोड़ेंगे तो तिहत्तर, तिहत्तर को बारह से जोड़ेंगे पिचासी, पिचासी को पंद्रह से जोड़ेंगे तो सौ आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि सौ यहाँ पे भी आया और यहाँ पे, तो ये बराबर हो गया। अब हम इसकी गणना करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास जो सूत्र है इसमें m जो साइज है वो n बटे दो होगा और आपको पता है n हमारा यहाँ पे सौ संख्या दे रखी है, सौ को हम दो से भाग करेंगे तो हमारे पास फिफ्थ फिफ्टियथ आइटम आएगा। तो ये लाइन आप देख रहे हो, क्योंकि जो हमारी पचास संख्या है वो सी एफ के अंतर्गत आएगी तिहत्तर, क्योंकि थर्टी नाइन से पचास बड़ा है और तिहत्तर से छोटा है, तो हम सी एफ तिहत्तर के अंतर्गत इसको लेंगे। जब हम तिहत्तर के अंतर्गत इसको लेंगे, एक हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देंगे, तो हमारा जो मध्यका है वो बीस और तीस वर्ग में आएगी। तो मध्यका हमारी बीस और तीस वर्ग में आएगी। ये पूरी की पूरी लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दी है। अब हम अगला सूत्र यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो अवंचित श्रेणी में मध्यका निकालने के लिए हम ये वाला सूत्र इस्तेमाल करते हैं, m बराबर एल वन प्लस आई बटे एफ एम माइनस सी। इसमें m का मतलब होता है मध्यका और आई का मतलब है बीस, जिसको हम लोअर लिमिट बोलते हैं। ये हमारी लोअर लिमिट है L1 और ये L2 ये अपर लिमिट है। तो लोअर लिमिट लेंगे हम 20। M हमने यहाँ पे निकाला था तो M हमारा 50 आया, यहाँ पे इसकी वैल्यू 50 आई है। और जो हमारा C लेंगे हम, C हम यहाँ पे थर्टी लेंगे, थर्टी नाइन लेंगे, जो एक संख्या हमारी ऊपर होगी, ऊपर वाली संख्या को हम लेते हैं इसमें, जो हमारा मध्य का आया था उससे ऊपर वाली संख्या हम इसमें लेंगे, थर्टी नाइन आई। और आई, आई हमारा वर्ग विस्तार है, जो L one minus L two, इन दोनों का अंतर हमारा दस है। तो आपने देख रहे हैं बीस और तीस से तीस, इससे इसको घटाएंगे तो दस आएगा। तो ये हमने पूरी टर्म्स यहाँ पे देख ली कि कौन सी संख्या किस किस टर्म में आएगी।
अब आगे हम देखते हैं कि L1 हमारा 20 आया था तो हमने यहाँ 20 लिख दिया, प्लस आई जो हमारा वर्ग अंतराल है वो हमारा 10 है, हमने 10 लिख दिया। फ्रीक्वेंसी हमारी 34 है, आप यहाँ देख रहे हो F हमारी ये 34 है फ्रीक्वेंसी, तो हम यहाँ पे 34 लिखेंगे। ब्रैकेट में M हमारी 50 वैल्यू आई थी, ये हमारा 50 वैल्यू आया था इसलिए हमने 50 लिख दिया, माइनस थर्टी नाइन, C हमारा 39 है जो हमने यहाँ से लिया है। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो m बराबर 20 प्लस ten upon thirty four into eleven, पचास में से 39 को माइनस करेंगे तो हमारी संख्या 11 आएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, 10 को 11 से इंटू करेंगे तो 110 बटे चौंतीस होगा। अब 34 से हम 110 को भाग करेंगे तो आप देख रहे हैं कि हमारे पास जो संख्या आई वो आई तीन दशमलव तेईस और 20 हमारे पास पहले से ही था तो 20 प्लस तीन दशमलव तेईस आया। अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास जो मध्यका निकलेगी वो आएगा तेईस दशमलव दो। तो हमारा जो अवंचित श्रेणी में मध्यका जो हमने निकाली है इस एग्जाम्पल के थ्रू, तो उसका जो उत्तर आया वो तेईस दशमलव तेईस दशमलव दो आया है। बहुलक किसे कहते हैं, तो इसको इसकी हम सबसे पहले परिभाषा देखते हैं। किसी भी समंक माला में जो पद सबसे अधिक बार आता है अथवा जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है। उदाहरण के तौर पे हम देखते हैं कि निम्न संख्याओं से बहुलक की गणना करिए। तो यहाँ पे बहुत सारी संख्या, इसमें हमें बहुलक निकालेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं जेड को हम बहुलक कहते हैं, जेड बहुलक को प्रदर्शित करता है। उपयुक्त संख्याओं में तीन संख्या सबसे अधिक बार प्रयुक्त हुई है, अतः यही संख्या बहुलक होगी। आप देख रहे हैं कि तीन संख्या एक, दो, तीन और चार, यहाँ तीन संख्या चार बार प्रदर्शित हो रही है, तो यह संख्या सबसे ज्यादा रिपीट हो रही है, तो यही हमारा बहुलक होगा जिसको हम z बराबर तीन से प्रदर्शित करेंगे। बहुलक के गुण और दोष। बहुलक के गुण इस प्रकार है, यह एक सरल एवं लोकप्रिय माध्य है, यह समूह का सर्वोत्तम प्रतिनिधित्व करता है, वितरण में सर्वाधिक संभावित मूल्य भी होता है। इसके कुछ दोष भी हैं। यदि सभी पदों की आवृत्तियां समान हैं तो बहुलक का निर्धारण नहीं किया जा सकता। कभी-कभी एक समूह में दो या दो से अधिक बहुलक भी हो सकते हैं। वर्ग विस्तार में परिवर्तन कर देने पर बहुलक भी बदल जाएगा।
बहुलक के उपयोग। बहुलक का दैनिक जीवन तथा व्यापारिक क्षेत्र में बहुत अधिक उपयोग होता है। इसे शीघ्रता से व सरलता से समझा जा सकता है। व्यापारिक मौसम, विभिन्न वस्तुओं की लोकप्रियता आदि पूर्वानुमानों में इसका प्रयोग किया जाता है। व्यापारिक पूर्वानुमानों में यह एक महत्वपूर्ण पथ प्रदर्शक की तरह कार्य करता है। बहुलक की गणना प्रक्रिया। बहुलक की गणना प्रक्रिया तीन प्रकार से की जा सकती है। पहली है व्यक्तिगत श्रेणी के द्वारा हम कर सकते हैं, दूसरा है खंडित श्रेणी और तीसरा है अवांछित श्रेणी। तो हम सबसे पहले व्यक्तिगत श्रेणी का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पे एक प्रश्न दिया गया है कि निम्न संख्याओं में से अध्यापकों का बहुलक वेतन ज्ञात करें। तो अध्यापकों का यहाँ पे वेतन दे रखा है बारह सौ, पांच हजार, तीन हजार, छप्पन सौ, एक हजार, नौ हजार, सात हजार और आठ हजार। और यहाँ पे दे रखा है अध्यापकों की संख्या जिनको हम आवर्ती मानते हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं सबसे बड़ी संख्या हमारी पांच है, ये हमारी सबसे बड़ी संख्या है। तो इसमें उपयुक्त उदाहरण में सर्वाधिक अध्यापकों की संख्या पांच है और उनका वेतन आठ हजार है, अतः हमारा जो बहुलक होगा वो आठ हजार रुपये होगा, क्योंकि यहाँ पे अध्यापकों की संख्या, संख्या सबसे ज्यादा है और उनको मिलने वाला वेतन आठ हजार है। इसके बाद एक उदाहरण लेते हैं खंडित श्रेणी का। निम्न संख्याओं में से बहुलक आकार को यहाँ पे हमें ज्ञात करना है और यहाँ पे पदों का आकार दे रखा है और दूसरे में आवर्ती दे रखी है, जैसे चार, दस, सोलह। अब इसे हम कैसे करेंगे, इसके लिए हम एक टेबल बनाएंगे जिसमें हम आवर्ती, ये हमारी आवर्तियां होंगी और फिर बाद में आवर्ती की संख्या को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो हमने यहाँ संख्या उतारी आवर्ती चार, दस, सोलह, इस प्रकार हमारे पास चौदह पदों की संख्या है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि पहले दो संख्याओं को आपस में जोड़ेंगे, तो हमारा क्या है चौदह, दस और चार चौदह यहाँ आ गया। ऐसी सोलह और अठारह हमारा कितना हो गया चौंतीस हो गया। ऐसी चौबीस और अट्ठाईस हमारा हो गया बावन, ऐसी अट्ठाईस और तीस अट्ठावन, और बाईस और छब्बीस अड़तालीस, और अठारह और चौदह बत्तीस, और आठ और छह हमारे हो गए चौदह। अब हम इसमें देखेंगे कि हमारा जो सबसे बड़ी संख्या क्या आई, हमारी सबसे बड़ी संख्या इसमें आई अट्ठावन, इसको हम डैश लगा देंगे या गोला कर देंगे। इसी प्रकार हम यहां पर अब हम क्या करेंगे, दस और सोलह, पद दो और तीन, इनको ऐड करेंगे। ये हमने निशान बना बना रखा है दस और सोलह तो हमारा कितना हो गया? छब्बीस। ऐसे हम यहाँ पे अठारह और चौबीस को करेंगे तो बयालीस आएगा। ऐसे इधर को जोड़ेंगे तो छप्पन आएगा, फिर बावन, चवालीस और बाईस। अब यहाँ पे जो हमारी तीस संख्या है कैसे आ रही, इसको हमें तीन को जोड़ना है। चार, दस और सोलह, हम इन तीन संख्या को जोड़ेंगे तो हमारे यहाँ पे संख्या आएगी तीस। ये आप देख रहे हैं, ये बड़ा ब्रैकेट है जो दिखा रहा है कि तीन को जोड़ा गया तीस। ऐसी अठारह, चौबीस, अट्ठाईस को जोड़ेंगे तो आएगा सत्तर। फिर हम तीन को लेंगे अस्सी, फिर तीन को लेंगे अट्ठावन। और हमें क्रम से लेना है, पहले एक, दो, तीन लेना है, फिर अठारह, चौबीस, अट्ठाईस लेना है, फिर हम ये तीन लेना है। इसके बाद आया चवालीस, फिर हम तीन संख्या लेंगे लेकिन एक ऊपर वाली संख्या छोड़ देंगे। हम दस, सोलह, अठारह इन तीन को जोड़ेंगे तो हमारा टोटल आएगा चवालीस। फिर इसके बाद तीन को ले लेंगे तो अस्सी, फिर अठहत्तर, फिर चालीस। अब ये आया हमारा अट्ठावन। अट्ठावन में हम क्या करेंगे, ऊपर की दो संख्या छोड़कर तीन संख्या ले लेंगे, सोलह, अठारह और चौबीस। इन तीनों का जोड़ अट्ठावन आया। फिर तीन का ले लेंगे छियालीस, इस प्रकार। अब हम देखेंगे कि हमारी जो दूसरी रो है, दूसरी रो में हमारी सबसे बड़ी संख्या अट्ठावन थी और इस वाली रो में हमारी सबसे बड़ी संख्या क्या है, छप्पन। इसको हम गोला कर लेंगे। ऐसी फोर्थ रो में सबसे बड़ी संख्या क्या है हमारी, अस्सी, इसको हम गोला कर लेंगे। उसके बाद हमारी पांचवी रो में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, अस्सी, इसको भी हम गोला कर लेंगे। और छठे जो हमारी रो है उसमें सबसे बड़ी संख्या है छियासी। अब इसके आधार पर हम यहाँ पे टेली मार्क्स बनाएंगे। तो जो सबसे बड़ी संख्या है अट्ठावन, ये किसको प्रदर्शित कर रही है, सात और आठ पद को कर रही है। तो हम इस पे और इस पे एक डंडा मार देंगे, जैसे हमने एक यहाँ पे डंडा लगा रखा, एक ये लगा रखा है। उसके बाद छप्पन, ये कौन सी पदों को प्रदर्शित करती है, छह और सात को। तो एक डंडा यहाँ लगा देंगे और एक डंडा यहाँ लगा देंगे। इसी प्रकार हम अस्सी को देखेंगे, अस्सी तीन को प्रदर्शित करती है, सात, आठ और नौ। तो एक डंडा यहाँ लगेगा, एक यहाँ लगेगा और एक यहाँ लग जाएगा, ये नौ हो जाएगा। ऐसे हम सभी संख्याओं को करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे एक आया है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे पांच, यहाँ पे चार और यहाँ पे एक। तो हम इसका टोटल करेंगे तो हमारे कितने होंगे, पांच और चार नौ, दस, दस और तीन तेरह और एक चौदह। ये चौदह संख्या आ जाएगी हमारी, जो हमारी यहाँ पे चौदह दे रखी है। तो इसका टोटल हमारा कितना हो गया, चौदह संख्या का। अब हम इसमें देखेंगे कि सबसे बड़ी संख्या हमारा जो आई है टेलीमार्क्स वो पांच आया है। तो सबसे बड़ी संख्या हमारी क्या है, पांच। और पांच हमारी कौन सी अंक को प्रदर्शित करती है, तो वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो उपयुक्त संख्या सात संख्या सबसे अधिक बार प्रयुक्त हुई है, अतः यही हमारा बहुलक होगा। तो z बराबर सेवन, तो ये हमारा जो z है ये सेवन होगा, क्योंकि ये हमारी संख्या सबसे ज्यादा बार आई है और सबसे बड़ी संख्या है। बार बार देखो यहाँ भी आई है, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, तो ये सात वाली जो संख्या है ये सबसे ज्यादा आई है। तो इसे हम बोलेंगे खंडित श्रेणी के अंतर्गत हमने ये वाला अभ्यास किया इस प्रश्न का। अब आता है अवंचित श्रेणी। अवंचित श्रेणी में हमें बहुलक निकालना है, तो आप देख रहे हैं इसमें वर्गांतर दे रखा है और आवर्ती दे रखी है। वर्गांतर जीरो से पांच, पांच से दस, दस से पंद्रह दे रखी है और आवर्ती उनतीस, एक सौ पिचानवे, दो सौ इकतालीस आगे दी हुई है। तो इसे करने के लिए पहले हमें एक यहाँ पे वही आवर्ती का टेबल बनाना होगा। तो इसके लिए हमने एक तरफ वर्गांतर लिख दिया जीरो से पांच, पांच से दस, ये सारा। दूसरी तरफ हमने आवर्ती ले ली है और इसमें हम देखते हैं कि इसमें सबसे बड़ी संख्या हमारी ये है। उसके बाद हमारी इन दो को हमने जोड़ा तो ये आया, इन दोनों को हमने जोड़ा तो ये आया। इस प्रकार पहले की तरह ही है और इसमें हमारी सबसे बड़ी संख्या तीन सौ अट्ठावन आई। अब हम क्या करेंगे, दो को जोड़ेंगे, इसमें हमारी सबसे बड़ी संख्या आई चार सौ छत्तीस। अब हम तीन को जोड़ेंगे, तीन संख्याओं को, उनतीस, एक सौ पिचानवे और दो सौ इकतालीस, तो फोर सिक्सटी फाइव आया। इसके बाद हम एक संख्या ऊपर से छोड़ देंगे, ऊपर की एक छोड़ के हम तीन जोड़ेंगे, एक दो और तीन, तो पांच सौ तिरपन आया। अब हम दो संख्या छोड़ देंगे और हम एक दो तीन को जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा चार सौ दस। तो आपने देखा कि हमारे पास संख्या सारी प्राप्त हो गई है। अब हम इसका टेलीमार्क्स बनाएंगे तो दो सौ इकतालीस हमारा सबसे बड़ी संख्या, तो एक हम यहाँ पे डंडा खींच देंगे, ये हमने एक डंडा यहाँ पे खींच दिया। अब उसके बाद ये संख्या जो 358 है कितनों को प्रदर्शित कर रही है, दो को, एक और दो, तो एक डंडा हम यहाँ पे खींचेंगे और एक डंडा हम यहाँ पे खींचेंगे। उसके बाद ये कितने को प्रदर्शित कर रही है, एक और दो, तो एक डंडा हम यहाँ पे खींचेंगे और एक एक डंडा हम यहाँ पे खींचेंगे। तो इस प्रकार हम सारी अंकों को प्रदर्शित करेंगे टेलीमार्क्स के माध्यम से। तो आप देखेंगे कि छह सबसे बड़ी संख्या आई है, तो हमारी जो छह संख्या वो इसको प्रदर्शित कर रही है, दस और पंद्रह को। तो हम यहाँ पे लिखेंगे उपयुक्त सारणी को देखने से पता चलता है कि दस और पंद्रह बहुलक वर्ग में, अर्थात यहाँ पर हमारा बहुलक है इस वाली संख्या में दस और पंद्रह में। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारा सूत्र है, ये हमारा सूत्र है बहुलक का जो अवंचित श्रेणी में प्रयोग किया जाएगा। तो z को हम यहाँ पे बोलेंगे बहुलक का मूल्य L1 हो जाएगा हमारा बहुलक वर्ग की निचली सीमा और ये आई हमारा हो जाएगा वर्ग का विस्तार और F1 होगा बहुलक वर्ग की आवृत्ति, F0 होगा बहुलक वर्ग से पहले आने वाले वर्ग की आवृत्ति और F2 होगा बहुलक वर्ग के तुरंत बाद आने वाले वर्ग की आवृत्ति। अब इन टर्म्स को हम यहाँ पर, यहाँ से संख्या उठा के यहाँ पे लिखेंगे तो L1 हमारा यहाँ पे जो आता है L1 वो ये होगा हमारा 10, इसको L1 बोलेंगे लोअर लिमिट, तो L1 हमारा हो गया 10। I हो गया हमारा वर्ग अंतराल, ये I हमारा वर्ग अंतराल है, तो इनके बीच में कितने का डिफरेंस है, 10 को 5 से 15 से भाग करो तो 5 का डिफरेंस है, तो वर्ग अंतराल में आप देख रहे हैं सब हर एक के बीच में 5 का डिफरेंस है, तो यह हमारा आ गया 5, ये 10 था और ये आ गया हमारा 5। अब होगा F1, F1 होता बहुलक वर्ग की आवृत्ति, तो बहुलक वर्ग की आवृत्ति 241 है, ये ये जो हमारी लाइन गई हुई है ये 241 है, तो ये F हम इसको मान लेंगे, ये हमारा हो जाएगा फ्रीक्वेंसी F। उसके बाद हमारे पास आता है F0, जिसको बोलेंगे बहुलक वर्ग से पहले आने वाले वर्ग की आवृत्ति, मतलब ये पहली वाली संख्या आएगी, तो ये आएगी 195, तो 195 आएगी, इससे ऊपर वाली संख्या ये, ये हो जाएगा F0, इसको बोलेंगे F0, ये संख्या हो गई हमारी F0। उसके बाद आता है लास्ट F2, जो हमारी 117 है, ये दे रखा है इसमें बहुलक वर्ग के तुरंत बाद आने वाले वर्ग की आवृत्ति, तो ये हमारी यहाँ संख्या देख रहे हैं, ये दे रखा 117, ये हमारी कहला जाएगी F2, ये होगा हमारा F, इसको बोलेंगे F2। तो ये हमने पूरा सूत्र देख लिया, I one plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into I. हमने सारी टर्म्स निकाल ली वाली। अब हम इस टर्म के आधार पे इसको सॉल्व करेंगे। तो इसमें देखिए आप, सबसे पहले L1 हमने लिया, L1 हमारा 10 था प्लस F1 हमारा 241 था और माइनस F0 195, और यहाँ पे 2 F1 है, 2 का मतलब हो गया इंटू, इन दोनों के बीच में कोई चिन्ह ना होने पे इसको इंटू माना जाता है, तो 2 into two forty one minus F zero हमारा था 195 और F2 हमारा माइनस एक सौ सत्रह इंटू पाँच, पाँच हमारा आई हो गया क्लास इंटरवल, जो आप मैंने यहाँ बताया था कि इनका डिफरेंस 5 है। फिर आगे इसको सॉल्व करेंगे तो 241 में से एक सौ पिचानवे को हम घटाएंगे तो 46 आएगा, 2 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 482 आएगा और माइनस माइनस प्लस होता है और माइनस का चिन्ह आएगा और इन दोनों को हम ऐड कर देंगे तो 312 आएगा, इंटू फाइव आएगा। उसके बाद Is equal to ten into forty six को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा 230 आएगा और four A two minus three तीन सौ बारह को हम माइनस करेंगे तो 170 हमारा आएगा। अब हम 170 से हम 230 को अगर हम डिवाइड करते हैं तो हमारा आएगा 1.35 हमारा वो आएगा वैल्यू। तो इसको हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे 10 से इसको 1.35 को ऐड करेंगे तो हमारा जो आंसर है 11.35 आएगा। इसको हम z बराबर 11.35 बोलेंगे और यही हमारा बहुलक होगा और ये बहुलक हमारा अवांछित श्रेणी में आएगा।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।